श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि 6 अक्टूबर को नवरात्र की चतुर्थी तिथि का बहुत ही विशेष सा दिन है। अब ये चतुर्थी तिथि विशेष क्यों है? क्योंकि ये वही दिन होता है जिस दिन हमें अपने घर पे शुभ लाभ लिखना होता है। और अगर आप लोगों ने पूज्य गुरु जी की कथा ध्यान से सुनी होगी, उन्होंने इस उपाय के बारे में ये भी बताया कि जो भी व्यक्ति बहुत ही अच्छे तरीके से इस उपाय को ढंग से कर लेता है वो 3 महीने में करोड़पति बन सकता है। उनके घर से तो धन संपदा की समस्या है वो सारी खत्म हो जाएगी। बहुत स्पेशल तरीके से नवरात्रि का पावन सा दिन है और चतुर्थी तिथि का दिन है, तो आप सभी को इस उपाय को जरूर करना होगा, ठीक है ना। बहुत ध्यान से सुनिएगा कि वो उपाय, वो शुभ लाभ हमें किस चीज से लिखना है और कहां पे लिखना है, ठीक है ना। देखो, आपको यहाँ पे कई चीज़ें मैं दिखाऊंगा, इनमें से कोई भी एक चीज़ आपके पास में हो तो उसको आप ले सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल, अगर आपके पास में हल्दी है तो आप हल्दी ले सकते हो। अगर आपके पास में लाल चंदन है तो लाल चंदन ले लो। अगर आपके पास में पीला चंदन है पीला चंदन ले लो। अगर आपके पास में कुमकुम, रोली, मतलब कहने का क्या है कि आपके पास में कुछ भी ऐसा होना चाहिए जिससे आप चीज़ों को लिख सको। आप पेन वगैरह ना हो, बाकी ऐसी कोई भी चीज़ हो सकती है, ठीक है ना। क्या करना है, इन जो भी चीज़ें आपने लिया है, चाहे हल्दी लिया हो, लाल चंदन हो, पीला चंदन हो, उसको एक छोटी सी कटोरी में ज़रूर डालेंगे और हल्का सा पानी डाल करके इसका गाढ़ा सा पेस्ट तैयार करना, ठीक है ना। बहुत मतलब पानी पानी जैसा नहीं, बहुत ही गाढ़ा सा पेस्ट, ठीक है ना। उसके बाद में क्या करना है, आपके घर में जहाँ पे भी नवरात्रि के दिनों में आपने भगवान गणेश की फोटो, मूर्ति, प्रतिमा विराजमान कर रखी हो, या फिर जहाँ पे आप पूजन करते हैं भगवान गणेश की, वहाँ पे जाना, ठीक है ना। जिस स्थान पे भगवान गणेश यहाँ पे बैठे हुए हैं, आपको क्या करना है, इन्हीं के पीछे, चाहे आपने लाल चंदन का इस्तेमाल किया है या फिर हल्दी का, पीले चंदन, किसी भी चीज़ से आपको या तो दो ऑप्शन है, या तो आपको एक तरफ उनको ऐसे ऐसे एक बिंदी आपको रिद्धि के नाम की लगानी चाहिए और उन्हीं के पीछे ऐसे एक बिंदी दूसरे साइड में सिद्धि के नाम की लगा दो। अगर मान लेते हैं कि आपके दीवार पे जगह ज़्यादा है तो आपको क्या करना होगा, एक मिनट, फिर आपको उस भगवान गणेश के पीछे कुछ इस तरीके से, जैसे मैं लिख रहा हूं ना, आपको भी इसी तरीके से शुभ लाभ लिख देना है। इससे क्या होता है, देखो जब भी नवरात्रि के दिन आते हैं, माँ लक्ष्मी का भी आगमन हमारे घर में होता है और भगवान गणेश का। लेकिन जहां पे माँ माता लक्ष्मी जाती हैं, भगवान गणेश भी क्या करते हैं, उनके साथ जाते हैं, या फिर जहां भगवान गणेश जाते हैं माँ लक्ष्मी भी वहीं जाती हैं। तो अगर इनमें से किसी एक को हमने रोक लिया अपने घर पे, तो माँ लक्ष्मी हमारे घर से कभी नहीं जाएंगी। और हमको क्या करना है, भगवान गणेश उनके घर में विराजमान होते हैं जिनके घर में शुभ लाभ लिखा होता है। तो आपको अपने घर में इन नवरात्रि के दिनों में शुभ लाभ लिखना है, जिससे जब 9 दिनों के बाद में हम माता का विसर्जन करें, कलश का विसर्जन करें, चौकी का विसर्जन करें, तो सिर्फ देवी माता ही हमारे घर से जाएंगी, भगवान गणेश हमारे घर में विराजमान रह जाएंगे। और भगवान गणेश अगर हमारे घर में रहेंगे तो माता लक्ष्मी ऑटोमेटिकली हमारे घर में विराजमान ज़रूर रहेंगी। और अगर हमारे घर में माँ लक्ष्मी रहेंगी तो पैसों की कभी कमी नहीं हो सकती। इसीलिए पूज्य गुरु जी की कथा में यही कहा गया है कि आपको भगवान गणेश जहाँ पे भी विराजमान है नवरात्र के दिनों में शुभ लाभ या फिर एक एक बिंदी रिद्धि सिद्धि के नाम की ज़रूर लगानी चाहिए, ठीक है ना। तो करके देखिएगा, इससे ईजी, इससे आसान उपाय धन संपदा का नहीं हो सकता, ठीक है ना। चलो भाई, तो पहला उपाय तो आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं बस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ। और ये जो दूसरा उपाय है वो होगी आपकी इच्छा को पूरी करने के लिए ना। जैसे मान लीजिए कि बहुत सारे लोग परेशान हैं कि भैया हमने ये व्रत कर लिया, वो व्रत कर लिया, बट हमें कोई फ़ायदा नहीं मिल पा रहा, हम लोग बहुत दिनों से चिंतित हैं, बहुत दिनों से परेशान चल रहे हैं, हम लोग क्या करें। तो आपको इस उपाय को करना है। यहाँ पर आपको भले ही दिख रहा होगा गेहूँ के दाने, है ना, ज़रूरी नहीं है कि आपको गेहूँ का ही दाना लेना, नहीं, आपके घर में कोई भी अनाज का दाना हो, जैसे मूंग के दाने हो गए, चावल का दाना हो गया, मक्का हो गया, बाजरा हो गया, जो भी चीज़ें अनाज में आती है ना, कोई भी आप अनाज ले सकते हो, ठीक है ना। गेहूं मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। कितना लोगे, एक छोटा सा दीपक लेना है ना मिट्टी का, कोशिश करना नया हो। अगर नया दीपक नहीं है तो घर में कोई छोटी सी कटोरी हो, उसको भी ले सकते हो। उसके अंदर सबसे पहला काम करेंगे, जो भी अनाज का दाना आपने ले रखा है उस अनाज के दाने को आपको ला करके इस दीपक के अंदर रख देना, ठीक है ना। इस दीपक को उठाना, सेम काम करना है। आपके घर में जहां पे भी भगवान गणेश की फोटो हो, मूर्ति हो, प्रतिमा हो, इस नवरात्र के दिन में चतुर्थी तिथि को उनके पास में जाना। सबसे पहला काम करना है, एक आपको घी का दिया गोल बत्ती का भगवान गणेश के सामने लगाना। गोल बत्ती का ही क्यों लगाएंगे? क्योंकि भगवान गणेश एक देवता हैं और देवता को कौन सी बत्ती लगती है? हमेशा गोल बत्ती और घी का दिया। दीपक लगा दिया। ध्यान रखिएगा, जब आप दीपक को लगा रहे हो तो दीपक के नीचे भी कोई ना कोई अनाज का दाना जरूर रखेंगे, डायरेक्ट धरती के ऊपर नहीं रखा जाता। जो आपके पास में कटोरी है या दीपक है जिसके अंदर आपने क्या रखा है, आपने अनाज के दानों को रखा है, उसको रखेंगे। भगवान गणेश की कम से कम एक से तीन चालीसा का पाठ करेंगे, भगवान गणेश से विनती करेंगे, प्रार्थना करेंगे, हे विघ्नहर्ता भगवान गणेश, हमारी ये मनोकामना है, हम किसी भी काम के लिए जाते हैं, हमें उस काम में सफलता नहीं मिलती, आप कुछ भी ऐसा करें जिससे हमें हर एक काम में सफलता मिलने लगे। अपने अकॉर्डिंग जैसे भी प्रार्थना कर सकते हो प्रार्थना कर लेना। और फिर आप इस दीपक को, जब यह दीपक ठंडा हो जाए, दीपक जलाया जो आपने, उसके बाद में ये जो अनाज की कटोरी होगी इसको उठा के आप अपने घर में संभाल के रख लेना। और जब भी आप किसी भी काम के लिए अपने घर के बाहर जाओ, इसमें से कुछ दाने निकाल के अपनी जेब में रख के चले जाना और आपको हर उस काम में सफलता मिलेगी जिस काम के लिए आप जा रहे हो, है ना। बात आती है कि भैया जब हम लौट करके आएंगे तो हम उस अनाज के दाने का क्या करेंगे। जब आप लौट करके आएंगे तो घर में घुसने से पहले उन अनाज के दानों को चिड़ियों के लिए आपको बाहर छोड़ करके आना है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ठीक है ना।
तो करके देखेंगे इस उपाय को जिससे आपकी बरसों पुरानी जो मनोकामना हो वो पूरी हो जाए। आगे बढ़ते हैं बस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ, जो कि आपको करना है, सॉरी तीसरे उपाय की तरफ, जो कि आपको करना होगा मक्खन के साथ में। और ये उपाय के क्या फ़ायदे हैं वो मैं आपको तब बताऊंगा जब आप सभी लोग करेंगे वीडियो को लाइक। जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से करिएगा चैनल को सब्सक्राइब, ठीक है ना। देखो समझने की कोशिश करते हैं सबसे पहले इस उपाय को। जैसे यहाँ पे आपको मक्खन दिख रहा है तो फ़ायदे समझ लो। यह उपाय स्पेशली होगा रोग मुक्ति के लिए कि आपके घर में कोई भी ऐसा इंसान है जिसको बीमारी पीछा नहीं छोड़ रही है, उसके लिए आप बहुत चिंतित हो, बहुत ज़्यादा परेशान चल रहे हो, तो आप इस उपाय को ज़रूर करेंगे, है ना। तो आपने यहाँ पे क्या ले लिया, इस तरीके से मक्खन ले लिया। मक्खन आपको मार्केट से दस रुपये में, बारह रुपये में आसानी से मिलेगा। उसके बाद में एक कोई सा भी आप पात्र ले लेना। पात्र का मतलब क्या है कि कोई सा भी पात्र जिसमें आप वो, अ, जल को रोक सकते हो घर में, ना। आपको अपने घर से जल ले लेना, चाहे वो तांबे का लोटा हो, स्टील का हो, कोई सा भी हो। नॉर्मल सा जल भरेंगे, मक्खन को लेंगे और सीधा आपके घर में महादेव का शिवलिंग हो तो वहाँ पे कर लो, बाहर हो शिवलिंग तो वहाँ पे भी कर सकते हो, ठीक है ना। अगर आपके पास शिवलिंग नहीं है और आपको अच्छा शिवलिंग चाहिए, नर्मदेश्वर महादेव का शिवलिंग या फिर व्हाइट मार्बल का शिवलिंग, तो आप उसके लिए भी मुझे मैसेज कर सकते हैं nine double zero five six four three three four five, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। इस पर आप मुझे मैसेज करके पूजा पाठ से संबंधित जो चीज़ें आपके पास नहीं है उन सभी चीज़ों को मैं आपके घर में मात्र दो से तीन दिन के अंदर पहुंचा दूंगा, ठीक है ना। तो आप मुझे मैसेज ज़रूर करेंगे, ठीक है ना। पहुंच गए महादेव के शिवलिंग के पास में। आपके पास में है क्या? मक्खन। अब जो व्यक्ति घर में आपके बीमार पड़ा है उस मक्खन का लेपन उस व्यक्ति का ध्या-, नाम और गोत्र बोल के करना है। साथ ही साथ महादेव का एक बहुत ही स्पेशल सा नाम है जब हम मक्खन का लेपन करते हैं, और वो नाम है बिजलेश्वर महादेव। फिर से बोल रहा हूं, नाम को एक बार नोट कर लो सभी लोग। बिजलेश्वर महादेव के नाम से आपको क्या करना है, अच्छे तरीके से मक्खन का लेपन करना है। और फिर जो पात्र में जल आपके पास में है उस पात्र का जल महादेव के शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप करके अगर आप समर्पित कर देते हैं नवरात्रि महीने की चतुर्थी तिथि पे, यकीन मान लीजिए आपकी जो मनोकामना होगी वो सारी तो पूरी होंगी, साथ ही साथ रोग जो घर में आपके प्रवेश कर चुका है वो रोग भी आपके घर के बाहर जरूर जाएगा, ठीक है ना। तो भूलिएगा नहीं कोई लोग, हर इंसान को इस उपाय को करना है। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के सबसे आखिरी और बहुत ही छोटे से उपाय की, जो कि हमें करना है बेल पत्र के साथ में। यह उपाय भी आपकी बरसों पुरानी जो भी कोई इच्छा होगी उसको पूरी करने के लिए होगा, चाहे इच्छा कह लो या फिर धन संपदा कह लो, बीमारी, मतलब कहने का मतलब है जो भी आपकी विशेष होंगी वो पूरी होंगी। उसके लिए हमें सात बेलपत्र की जरूरत है। या तो सात ले सकते हो या तो ग्यारह बेलपत्र ले सकते हो, ठीक है ना।
बेलपत्र पे क्या करना है, आपको लाल चंदन से सिर्फ एक बिंदी लगानी है। जितने भी बेलपत्र आपने लिए हैं उन सभी बेलपत्र पे कुछ इस प्रकार से, जैसे मैंने बड़ा सा लगा दिया, आपको भी 7 की सातों बेलपत्र पे या फिर 11 की 11 बेलपत्र पे ऐसे लाल चंदन की बिंदी लगा दो। आपके घर में या फिर आप मंदिर जा रहे हो तो वहां पे देवी माता के सामने जो भी आपने बेलपत्र लिया है उसको एक एक करके ओम श्रीम नमः का ध्यान करते हुए देवी माता के सामने उस बेलपत्र को रख देना। देवी माता से विनती करेंगे, प्रार्थना करेंगे और प्रार्थना करने के बाद में जो आपकी कामना हो वो कह करके इनमें से कोई भी एक बेलपत्र आपको उठा लेना है। कोई भी एक बेलपत्र इसमें से आप उठा लो, इसको लेके चले जाओ, आप अपने घर पे रख लेना। 11 दिनों तक रखने के बाद में इसे नदी, तालाब, सरोवर, कुआं, बावड़ी में विसर्जन करके चले आना। जिस इच्छा से आप इस उपाय को करना स्टार्ट किए थे वो विशेष आपकी पूरी जरूर होंगे, ठीक है ना। तो नवरात्र की चतुर्थी तिथि का स्पेशल सा उपाय मैंने आप सभी को समझाया है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, कुछ पूछना है नहीं समझ में आया नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और मेरे जितने भी भाई बहन आवाज़ मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे और कुछ मंगाना हो तो आप मुझे मैसेज कर ही सकते हैं, नंबर मैंने आपको दे ही दिया। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।